Hey everyone, welcome back to our channel. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope so आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज हमारे चैनल में बनने वाला है ये टेस्टी सा चटनी, जो कि काफ़ी चटपटा है, कुछ खट्टा है, कुछ मीठा है, जो खाने में बहुत ही मज़ा आ जाएगा। तो आइए जल्दी से देख लेते हैं इसमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स लगता है। तो सबसे पहले हमें लेना है कच्चा आम। जब आम का पूरा सीज़न हो तभी हम आम लेंगे, तभी उसका जो टेस्ट आएगा बहुत खट्टा सा, खट्टा आम जो रहेगा उसका ये चटनी बहुत ही अच्छा बनता है। इस समय मुझे ये कच्चा आम इत्तेफाक से मिल गया था, क्योंकि मैंने लास्ट टाइम में जब पक्के आम का पेटी मंगवाया था तो उसी के साथ ये आ गया था। तो सबसे पहले आम को पील कर लीजिए, पील करके उसे कद्दूकस कर लीजिए, फिर आम को साइड में रख लीजिए। अब एक पैन लेना है। अब पैन में हमें एक चम्मच लगभग पचफोरन डाल के उसे ड्राई ही रोस्ट करना है। जब अच्छी सी अरोमा आने लगे, एक अच्छी सी खुशबू आने लगे, तब हमें गैस को बंद कर देना है। इसको ध्यान रखना है कि ये जले नहीं। अब सेम पैन में हमें एक चम्मच तेल या घी लेना है। और जब ये तेल या घी अच्छे से गर्म हो जाए, फिर उसमें हमारा जो कद्दूकस किया हुआ आम है उसको डाल देंगे। आम यहाँ पे लगभग लगभग एक कप है, तो उसी के अनुसार हम लोग एक कप इसमें चीनी ऐड करेंगे। इसको अच्छे से स्लो फ्लेम पे पकने देंगे। इसी टाइम पे इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अनुसार नमक। नमक आम की क्वांटिटी पे डिपेंड करेगा कि आपको इसमें कितना नमक ऐड करना है। इसी तरह से इसे स्लो फ्लेम पे हम लोग पकाएंगे। अगर आप इस तरह से आम की चटनी बनाते हो तो लगभग एक साल डेढ़ साल चल सकता है। इधर हमारा पंचफोरन ठंडा हो गया तो उसके बेलने के सहायता से आप पीस लीजिए। आसानी से पिसा जाता है, क्योंकि इतना थोड़ा सा मिक्सी में तो नहीं पिसा पाएगा, तो आप बेलने से आसानी से पीस सकते हो। आम हमारा लगभग पक गया है। जब आम इस कंडीशन में आ जाए तब उसमें हम लोग ऐड करेंगे थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च और साथ में एकदम चुटकी हल्दी। कश्मीरी मिर्च ऐड करने से इसमें एक थोड़ा सा तीखापन आता है और साथ में कलर जो होता है बहुत ही अच्छा आ जाता है। अब इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स। जितने भी आपको ड्राई फ्रूट्स है वो आप इसमें ऐड कर सकते हो। मैंने इसमें काजू, किशमिश, साथ में थोड़ा सा खरबूजा का बीज भी मैंने इसमें ऐड किया है। इससे ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, साथ में हल्का सा क्रंची बाइट आएगा तो चटनी का जो टेस्ट है और ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। अगर जिन लोगों को ड्राई फ्रूट्स ऐड नहीं करनी है तो वो ऐड ना करें, इसके बिना भी ये चटनी का टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आता है। लास्ट में इसमें हम लोग ऐड करेंगे अपना पंचफोरन। इससे जो हमारा चटनी का खुशबू है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो ये एकदम भूले नहीं आप, ये ज़रूर ऐड करें। और ड्राई फ्रूट्स ऐड करने से तो इसका लुक और टेस्ट दोनों बढ़ ही जाता है। ऐसे खासकर शादी पार्टियों में ऐसा चटनी बनता है। तो ये हमारा चटनी लगभग रेडी हो गया है।
जब हमारा चटनी इस कंडीशन में पहुंच जाए, मतलब कि वो ट्रांसपेरेंट हो जाए, तो समझिए कि चटनी बिल्कुल रेडी है। तुरंत ही गैस बंद कर देना है। इसको थोड़ा देर हिलाते रहना ताकि हमारा जो ये चटनी है थोड़ा ठंडा हो जाए जल्दी, नहीं तो ये ज़्यादा गर्म या पकने की वजह से चिटचिट हो जाएगा। तो चटनी हमारा बिल्कुल रेडी है। तो चलिए हम लोग सर्व कर लेते हैं। आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख सकते हैं, सालों साल ही बहुत अच्छा चलेगा, जल्दी ख़राब नहीं होगा, क्योंकि पानी का मात्रा इसमें ज़रा सा भी नहीं है। जब आम को आप पील करते हो तो उस समय भी आम को धोकर अच्छे से उसको पोंछ लीजिए, तब जाके पील कीजिए, ताकि उसमें पानी ज़रा सा भी नहीं बाहर से रहे, तभी जाके हमारा आम जो है वो अच्छा से एक साल डेढ़ साल चल सकेगा। तो ये देखिए कितना टेस्टी और यम्मी लग रहा है। बनाना चाहते हैं ना तो जल्दी से जल्दी अभी भी ट्राई कीजिए, मार्केट में कहीं ना कहीं से आम ज़रूर मिल जाएगा। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी है फ्रेंड्स, तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड और फैमिली में शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिए। तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय माता दी।